प्रश्न तीन का बी, यदि पी एक्स बराबर x square plus x plus एक तो बहुपद क्यू एक्स निकालें ताकि p x into q x बराबर एक्स क्यू माइनस एक। प्रश्न तीन का बी, पी एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, पी एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर जोड़ एक्स प्लस एक, पी एक्स बराबर दिया हुआ है और दिया हुआ है p x into q x, p x into q x यानी गुना में है बराबर एक्स क्यू माइनस एक। ठीक है, तो देखिए पी एक्स बराबर x square plus x plus एक दिया हुआ है और पी एक्स गुना क्यू एक्स बराबर एक्स क्यू माइनस एक दिया हुआ है। क्या निकालना है, क्यू एक्स निकालना है, बहुपद क्यू एक्स निकालें। तो पी एक्स के जगह पे हम इसको रख देंगे x square plus x plus एक, तो यहाँ पे लिखेंगे x square plus x plus एक कोष्टक में कर देंगे गुना क्यू एक्स, तो इंटू क्यू एक्स है तो गुना का चिन्ह दे देंगे, गुना क्यू एक्स बराबर एक्स क्यू माइनस एक, इस तरह से इसको लिख लेंगे। ठीक है, पी एक्स, अब यहाँ पे देखिए बिंदु है तो ये क्या है, गुना में है दोनों, तो इसलिए हम यहाँ पे गुना का चिन्ह दिए हैं, पी एक्स के जगह पे इसको रख लिए हैं क्योंकि पी एक्स बराबर दिया हुआ है। तो क्यू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो क्यू एक्स बराबर हो जाएगा एक्स क्यू माइनस एक बटा x square plus x plus एक। तो क्यू एक्स के साथ गुना में है पी एक्स यानी x square plus x plus एक। ठीक है, तो दायां तरफ आके भाग में हो जाएगा, यानी एक्स क्यू माइनस एक को भाग देना होगा x square plus x plus एक से। तो अब इसको भाग देते हैं, तो x square plus x plus एक से भाग देंगे किसको, एक्स क्यू माइनस एक को। तो एक्स स्क्वायर से एक्स क्यू कितना बार में लगेगा, एक्स बार में, तो यहाँ पे लिख देंगे एक्स क्यू। अब एक्स गुना एक्स क्या हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिखेंगे, एक्स गुना प्लस एक क्या हो जाएगा, प्लस एक्स। ठीक है, इस तरह लिख लेंगे।
तो x से ये दोनों को भी गुना करेंगे, तो x गुना x, एक्स स्क्वायर, x गुना एक x, सबका चिन्ह बदलेंगे, माइनस माइनस, ये प्लस में है तो माइनस, प्लस में है तो माइनस, प्लस में है तो माइनस, ये तो शून्य आ गया, plus minus x cube minus x cube शून्य आ जाएगा। अब यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर लिखेंगे और माइनस एक्स लिखेंगे और ऊपर से माइनस एक उतार देंगे, ठीक है। देखिए ये चिन्ह लगा करके उतारेंगे तो minus x square minus x और ऊपर से माइनस एक। अब एक्स स्क्वायर से माइनस एक्स स्क्वायर माइनस एक बार में लगेगा तो यहाँ पे माइनस एक लिख लेंगे, तो यहाँ लिखेंगे माइनस एक्स स्क्वायर माइनस एक गुना एक्स माइनस एक्स माइनस एक गुना प्लस एक माइनस एक, सबका चिन्ह बदल देंगे क्योंकि घटाना है तो माइनस है तो प्लस, माइनस है तो प्लस, माइनस है तो प्लस, ये भी शून्य आ जाएगा, ये भी शून्य आ गया, ठीक है, और ये भी शून्य आ गया, यानी शेष फल शून्य आ गया। कितना आ गया, देखिए शेषफल शून्य आया तो भागफल कितना आ गया, एक्स माइनस एक, यानी क्यू एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स माइनस एक। तो लिखेंगे अतः क्या पूछ रहा था, क्यू एक्स, अतः बहुपद क्यू एक्स, क्यू एक्स बराबर एक्स माइनस एक, इसका उत्तर हो जाएगा एक्स माइनस एक। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न चार का पहला, बहुपद x का घात पाँच जोड़ x का घात चार जोड़ x का घात तीन जोड़ x का घात दो जोड़ दो एक्स प्लस दो में क्यू एक्स से भाग देने पर भागफल x square plus x plus एक और शेषफल एक्स प्लस एक आता है, तो क्यू एक्स मालूम करें। तो प्रश्न चार का पहला, यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है, देखिए पी एक्स दिया हुआ है यानी भाज्य दिया हुआ है, पी भाज्य को पी एक्स से लिखते हैं। क्या दिया हुआ है भाज्य, एक्स का घात पाँच जोड़ एक्स का घात चार जोड़ एक्स का घात तीन जोड़ एक्स का घात दो जोड़ दो एक्स प्लस दो, ये दिया हुआ है पी एक्स बराबर, ठीक है, यानी भाज्य दिया हुआ है यहाँ पे।
क्यू एक्स हमें निकालना है, भागफल दिया हुआ है यानी जी एक्स दिया हुआ है। देखिए भागफल को जी एक्स से लिखते हैं। भागफल कितना है, एक्स स्क्वायर जोड़ एक्स प्लस एक, ये दिया हुआ है, ठीक है। और शेषफल भी दिया हुआ है, शेषफल को आर एक्स से लिखते हैं, आर एक्स। तो शेषफल कितना है, एक्स प्लस एक। क्या निकालना है हमें, क्यू एक्स निकालना है। क्या निकालना है, क्यू एक्स। तो क्यू एक्स बराबर हमें निकालना है, ठीक है। इतना चीज दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि पी एक्स बराबर क्या होता है, देखिए पी एक्स बराबर होता है क्यू एक्स गुना जी एक्स, क्यू एक्स गुना जी एक्स जोड़ आर एक्स। यानी पी एक्स क्या है, भाज्य है, तो भाज्य बराबर होता है भाजक गुना भागफल जोड़ शेषफल, ठीक है। भाग एल्गोरिदम से ये हम जानते हैं, भाज्य बराबर, ये भाज्य है, पी एक्स को भाज्य कहते हैं, भाज्य को पी एक्स से लिखते हैं, तो भाज्य बराबर भाजक, क्यू एक्स क्या है, भाजक है, जी एक्स हो गया भागफल और आर एक्स हो गया शेषफल। तो इसी पे बैठा देंगे। हमें क्या निकालना है, क्यू एक्स। तो देखिए क्यू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो, तो क्यू एक्स बराबर हो जाएगा P X minus R X बटा जी एक्स। देखिए इस तरह से आर एक्स को इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा बराबर के बायां तरफ, और जी एक्स गुना में है दोनों, तो इसको भी इधर लाएंगे तो क्या में हो जाएगा, भाग में, ठीक है। तो क्यू एक्स बराबर, यानी क्यू एक्स क्या है यहाँ पे, भाजक है, तो भाजक बराबर क्या होता है, भाज्य माइनस शेषफल बटा भागफल, ठीक है। इस सूत्र से हम इस तरह निकाल सकते हैं। अब देखिए क्यू एक्स निकालना है, अब सबको बैठा लेंगे, पी एक्स के जगह पे इसको लिखेंगे, जी एक्स के जगह पे इसको लिखेंगे, आर एक्स के जगह पे इसको लिखेंगे। तो पी एक्स के जगह पे लिख लेते हैं एक्स का घात पाँच जोड़ एक्स का घात चार जोड़ एक्स का घात तीन जोड़ एक्स का घात दो प्लस दो एक्स प्लस दो minus R x. R x कितना है? एक्स प्लस एक। अब देखिए माइनस में है, माइनस है यहाँ पे, तो इसको कोष्टक में ले लेंगे, आर एक्स को एक्स प्लस एक को कोष्टक में ले लेंगे, ठीक है, बटा जी एक्स कितना है, तो जी एक्स है x square plus x plus एक, ठीक है, इस तरह हम इसको लिख लेंगे। अब देखिए तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरह से, x का घात पाँच जोड़ x का घात चार जोड़ x का घात तीन जोड़ x का घात दो जोड़ दो एक्स प्लस दो माइनस एक्स माइनस एक बटा x square plus x plus एक। अब यहाँ पे कोष्टक हटाएंगे तो दोनों का चिन्ह बदल जाएगा जो कोष्टक के अंदर है, ठीक है। तो अब इसको हल कर लेते हैं, तो हो जाएगा x का घात पाँच जोड़ x का घात चार जोड़ x का घात तीन जोड़ x का घात दो प्लस दो एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा, प्लस एक्स। देखिए दो एक्स में से एक्स घटाएंगे तो एक्स हो जाएगा, दो में से एक घटाएंगे तो एक हो जाएगा, ठीक है, बटा x square plus x plus एक। अब x का घात पाँच प्लस x का घात चार प्लस x का घात तीन plus x square plus x plus एक को x square plus x plus एक से भाग देंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे x square plus x plus एक से किसको भाग देना है, तो x का घात पाँच जोड़ x का घात चार जोड़ x का घात तीन जोड़ x का घात दो जोड़ x प्लस एक, ठीक है, इसको भाग देना है। अब देखिए एक्स स्क्वायर से x का घात पाँच कितना बार में लगेगा, तो x का घात तीन बार में, तो यहाँ पे लिखेंगे x का घात पाँच। अब x का घात तीन गुना x क्या हो जाएगा, प्लस x का घात चार। अब x का घात तीन गुना एक प्लस x का घात तीन। अब सबका चिन्ह बदल देंगे, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, सब देखिए शून्य आ गया है, ठीक है।
अब इन तीनों को उतार देंगे यहाँ पे, तो x square plus x plus एक, अब एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर एक बार में लगेगा तो यहाँ पे प्लस एक लिख लेंगे, तो एक्स स्क्वायर गुना एक एक्स स्क्वायर, फिर एक गुना एक्स प्लस एक्स, फिर एक गुना एक प्लस एक, सबका चिन्ह बदल जाएगा, माइ प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, कितना आ गया, शेषफल आ गया शून्य, यानी कितना आ गया देखिए क्यू एक्स बराबर, यानी भाजक कितना आ गया एक्स क्यू प्लस एक। तो क्या पूछ रहा था यहाँ पे, क्यू एक्स मालूम करें, तो लिखेंगे अतः क्यू एक्स बराबर एक्स क्यू प्लस एक, इसका उत्तर कितना आएगा एक्स क्यू प्लस एक। तो इस तरह इसको हल करेंगे। प्रश्न चार का दूसरा, किसी बहुपद पी एक्स में एक्स क्यू प्लस एक से भाग देने पर भागफल एक्स और शेषफल दो x square minus x plus एक बचता है, तो पी एक्स ज्ञात करें। प्रश्न चार का दूसरा, तो किसी बहुपद में पी एक्स में, तो देखिए हमें पी एक्स निकालना है, तो सबसे पहले लिख लेते हैं पी एक्स बराबर हमें निकालना है, ठीक है, तो इस तरह लिख लेंगे। क्या क्या दिया हुआ है, कह रहा है किसी बहुपद पी एक्स में एक्स क्यू प्लस एक से भाग देने पर, यानी भाजक दिया हुआ है, तो क्यू एक्स दिया हुआ है हमें, भाजक को क्यू एक्स से लिखते हैं, यानी एक्स क्यू प्लस एक ये दिया हुआ है भाजक यानी क्यू एक्स।
भागफल हमें दिया हुआ है तो भागफल को जी एक्स से लिखते हैं, तो जी एक्स बराबर कितना दिया है, एक्स। भागफल दिया हुआ है, शेषफल भी दिया हुआ है यानी आर एक्स भी हमें दिया हुआ है दो x square minus x plus एक। तो पी एक्स निकालना है, ठीक है। क्यू एक्स दिया हुआ है यानी भाजक दिया हुआ है, भागफल दिया हुआ है, शेषफल दिया हुआ है, ठीक है। पी एक्स क्या है, भाज्य है, क्यू एक्स हो गया भाजक, जी एक्स हो गया भागफल और आर एक्स हो गया शेषफल। इतना चीज़ हमें दिया हुआ है, पी एक्स निकालना है। तो हम जानते हैं कि भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक यानी क्यू एक्स गुना भागफल, भाजक गुना भागफल यानी जी एक्स जोड़ शेषफल यानी आर एक्स। ये होता है सूत्र। भाजक बराबर भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक गुना भागफल जोड़ शेषफल, ठीक है। तो क्यू एक्स कितना है यहाँ पे, एक्स क्यू प्लस एक, एक्स क्यू प्लस एक, जी एक्स कितना है, एक्स है, तो एक्स लिख लेंगे, गुना में है तो इसको कोष्टक में ले लिए हैं, इसको बाहर ले लिए हैं, प्लस आर एक्स कितना है, दो x square minus x plus एक, इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए एक्स से ये गुना करेंगे तो एक्स का घात चार हो जाएगा प्लस एक्स, एक्स से ये दोनों गुना हो जाएगा क्योंकि गुना में है, प्लस दो x square minus x plus एक। अब देखिए प्लस एक्स माइनस एक्स शून्य आ जाएगा, तो इसका उत्तर आ गया एक्स का घात चार जोड़ दो एक्स स्क्वायर प्लस एक। तो देखिए पी एक्स बराबर आ चुका है, पी एक्स हमें निकालना था, तो पी एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स का घात चार प्लस दो एक्स स्क्वायर प्लस एक। देखिए प्लस एक्स माइनस एक्स शून्य हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा इसका उत्तर। तो इस तरह से प्रश्न चार का दूसरा हल कर लेंगे।